जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, एक बात तो है, साउथ सिनेमा की इस समय जो डिमांड है वो लिटरली बॉलीवुड के सामने काफ़ी ज़्यादा है। अगर हम पठान के सामने, मतलब पठान को एक मूवी के तौर पर देखें तो लिटरली उसने पैसे कमाए हैं, अच्छी बात है, बहुत पैसा कमाया है, लेकिन आप एक मूवी के भरोसे पूरी पूरी इंडस्ट्री की बात नहीं कर सकते ना। आप ये नहीं बोल सकते कि नहीं बॉलीवुड ने ही धमाल मचा के रख दिया, नहीं, ऐसा नहीं है। सिर्फ एक मूवी चली है, इसके अलावा हम लोग कोई ऐसी मूवी दूसरी देख नहीं पा रहे। लेकिन अगर हम साउथ की बात करें तो साउथ से ऐसी बथेरी मूवीज़ भरी पड़ी हैं जिन्होंने कि पिछले साल काफ़ी कमाई करी है। कन्नड़ सिनेमा ने तो मतलब एक के बाद एक बड़ी हिट मूवीज़ दी। अच्छा, ऐसा भी नहीं कि वहाँ फ्लॉप नहीं हुई है, फ्लॉप भी हुई है, बट स्टिल जिन मूवीज़ ने ज़्यादा पैसा कमाया है उनकी जो चांसेस हैं, उनके जो नंबर हैं वो साउथ में ज़्यादा रहे। ऐसे में पुष्पा पिछले साल की एक बड़ी हिट मूवी में से एक थी, काफ़ी लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया। allu arjun एक पैन इंडिया स्टार बन गए उस मूवी से। और ऑब्वियस ही बात है, pushpa 2, पुष्पा का जो सेकंड पार्ट है उसको लेकर जो क्यूरियोसिटी है पब्लिक के बीच में वो अनमैचेबल है। तो ऐसे में जो क्यूरियोसिटी पब्लिक के दिल में अभी है पुष्पा के सेकंड पार्ट को लेकर, उसको कैश करने का इरादा सीधे तौर पर allu arjun ने ठान लिया है। अगर हम लोग RRR की बात करें तो इसकी जो टेलीविजन राइट्स थे वो करीब 750 करोड़ में बिके थे और इस समय pushpa 2 के राइट्स बेचे जाने की जो बात निकल कर सामने आ रही है वो करीब 1000 करोड़ के आसपास की आ रही है। allu arjun की फिल्म pushpa 2 को लेकर भारी बज़ क्रिएट हो रखा है। फिल्म को लेकर एक एक अपडेट का फैंस बेसब्री से इंतजार करते हैं। allu arjun और रश्मिका मंदाना की फिल्म की शूटिंग में व्यस्त हैं और इसी बीच pushpa 2 के राइट्स को लेकर बड़ी खबर सामने आई। सुनने में आया है कि मेकर्स ने अपनी इस अपकमिंग फिल्म के राइट्स के लिए मोटे पैसों की डिमांड रखी, जो कि RRR के राइट्स से भी ज्यादा है। दरअसल pushpa 2 के अपार सफलता के बाद allu arjun pan India star बन चुके हैं। इस फिल्म के दूसरे पार्ट को लेकर फैंस के बीच भारी क्रेज भी देखा जा रहा है, जिसे देखते हुए अभिनेता इसे भुनाने की कोशिश कर रहे हैं। अभिनेता व क्रिटिक के आर के ने एक ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि allu arjun ने pushpa 2 के राइट्स के लिए 1050 करोड़ रुपए मांगे। RRR के राइट्स 750 करोड़ में बिके थे, यानी allu arjun मानते हैं कि उनकी फिल्म RRR से भी बड़ी होगी। ये वाकई में बहुत बड़ी बात है। allu arjun ने फिल्म के राइट्स को 1050 करोड़ रुपए में बेचने का फैसला किया है। इस भारी रकम की मांग ने हर किसी के कान खड़े कर दिए। फिल्म से allu arjun का न्यू लुक मेकर जल्द ही रिवील भी करेंगे। ऐसी खबरें भी सामने आ रही हैं कि allu arjun के इकतालीसवें जन्मदिन के मौके पर निर्देशक सुकुमार उन्हें बड़ा सरप्राइज देने जा रहे हैं। ऐसा कयास लगाया जा रहा है कि इस खास मौके पर pushpa 2 से allu arjun का लुक या फिर फिल्म का टीजर रिलीज किया जाएगा। बता दें कि पुष्पा द राइज पिछले साल 17 दिसंबर को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी, मतलब 2021 में। तमिल, तेलुगु, हिंदी, मलयालम और कन्नड़ भाषाओं में ये फिल्म रिलीज हुई थी। फिल्म में allu arjun लाल चंदन के तस्कर पुष्पराज के किरदार में नजर आए थे। वहीं रश्मिका मंदाना ने श्रीवल्ली का रोल प्ले किया था। इस फिल्म ने 110 करोड़ रुपए की बम्पर कमाई करी थी।
वहीं बात pushpa 2 के रिलीज होने की करें तो ये मूवी साल 2024 में सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है, लेकिन इसको लेकर बस तो अभी से ही क्रिएट हो चुका है। और सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर अहम तौर पर निकल कर सामने आ रही है वो ये है कि भाई 1000 करोड़ रुपए इस मूवी के राइट्स के लिए वाकई में एक बहुत बड़ी रकम है। अगर हम इंडियन एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की बात करें तो उस लिहाज से भी एक बहुत बड़ी रकम है। और ये रकम तो सिर्फ और सिर्फ राइट्स की होगी, इसके बाद जो दूसरी थिएट्रिकल कमाई होनी है वो तो अलग ही है। तो ऐसे में ही अपने आप में ही एक बहुत बड़ा अमाउंट बन गया है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।